नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है मेरे आज के वीडियो में। आज के वीडियो में हम करने वाले हैं एक quick unboxing of the Razer Hammerhead X। जी हाँ, ये मैंने Amazon पे खरीदी है। हम एक क्विक रिव्यू भी करेंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, फीचर्स इसके बारे में, इसकी कनेक्टिविटी कैसी है, ऑडियो कॉलिंग कैसी है इसकी, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, यानी बेस, मिड्स, हाइस तगड़े हैं कि नहीं है। और अंत में मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या ये एक पैसा वसूल प्रोडक्ट है या नहीं है। मैंने ये क्यों खरीदी, क्योंकि आज अगर आप मार्केट में जाएंगे एक TWS खरीदने के लिए, भर भर के प्रोडक्ट्स पड़े हुए हैं इन द 3000 टू 5000 वाली जो बजट है, और बहुत सारे ब्रांड्स भी आपको मिलेंगे, जैसे ओप्पो हो गया, MI हो गया, आपका नॉइस हो गया। तो ये वाली ही क्यों, अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि मैंने ये क्यों खरीदी है। तो with that said, let's get started folks. Okay, तो ये रहा हमारा प्यारा सा हैमरहेड ट्रू वायरलेस एक्स। ये razer कंपनी की है, ये काफ़ी नामी कंपनी है, स्पेशली अगर आप गेमिंग करते हैं तो इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। वायरलेस माउस हो गया, लैपटॉप्स भी बनाते हैं। मैंने हाल ही में razer Barracuda X की जो है हेडफोन्स यानी हेडसेट, गेमिंग हेडसेट की रिव्यू अपनी चैनल पे डाली थी, तो वो भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे स्क्रॉल करके। तो सबसे पहले कुछ कुछ फीचर्स मैं आपको बता दूं कि इसमें 13 mm के Drivers हैं, यहाँ पे Custom-Tuned Drivers. यहाँ पे Mobile App Customization आपको मिलेगा दोनों एंड्रॉइड और iOS पे। 60 ms की लो लेटेंसी है, एक गेमिंग मोड भी अवेलेबल है। ऑब्वियसली razer ने ये बनाया है तो razer तो गेमिंग में माहिर है, तो ऑब्वियसली गेमिंग तो बनता है। इसके साथ यहाँ पे ग्रीन बैकलिट razer लोगोज भी है, तो ये बैकलिट एरिया है, ये भी मैं आपको बता दूंगा। इसके अलावा इस साइड में कुछ नहीं है यार, पीछे में बस प्राइसिंग लिखा हुआ है। यहाँ पे Bluetooth 5.2 है, और यहाँ पे इसकी प्राइसिंग में आप घबराइए मत, यहाँ पे तो लिखा हुआ है कि यार इट्स 9999 यानी दस हजार रुपए का, पर मैं आपको बताता हूँ मैंने Amazon पे ये सिर्फ 2999 पे खरीदा है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, should you want to buy it. इस साइड में कुछ नहीं है, बस razer की ब्रांडिंग है। यहाँ पे ऐप स्टोर और प्ले स्टोर के बारे में लिखा हुआ है, तो ऐप भी मैं डाउनलोड करके आपको बता दूंगा कनेक्टिविटी कैसी है। और साथ ही में नीचे कुछ नहीं है, बस कुछ बारकोड बारकोड है, और यहाँ पे बस लिखा हुआ है कि अंदर में क्या क्या अवेलेबल है, वो तो वैसे भी अनबॉक्सिंग करके दिखा दूंगा आपको। तो finally let's unbox this beauty. चलो भाई खोलते हैं इसको। माई ट्रस्टेड, आप बोल सकते हैं नील कटर is here, और यहाँ पे इसे आराम से फाड़ते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ डब्बे में क्या क्या है फाइनली।
देखिए प्लास्टिक पूरा अभी मैं निकाल रहा हूँ आप लोगों के सामने, तो आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भाई प्लास्टिक <laughs> वास्टिक मैंने चढ़ाया हुआ था। प्योरली न्यू यूनिट है, अमेजोन से मैंने खरीदी है, रिटेल यूनिट है, मुझे कोई भी रिव्यू यूनिट्स भेजते नहीं है। मैं हर एक प्रोडक्ट को खुद अपने पैसों से खरीदता हूँ ताकि आपको मैं एक अनबायस्ड रिव्यू जो है वो बता सकूँ। तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भाई बिकाव बिकाव है। तो ये रहा TWS, it's quite okay in terms of weight. तो इसे साइड करते हैं। यहाँ पे अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक है, but it does not make sense. यहाँ पे आपका केबल आ गया। Now this is interesting, interesting इसलिए क्योंकि ये यूएसबी टाइप आप बोल सकते हैं type A to type C, और razer प्रोडक्ट्स की हमेशा ये खासियत रहती है कि वो कवर्स भी देते हैं आपको, ये जो कवर करने के लिए। तो USB-C और USB type A which is very good. और केबल की जो क्वालिटी है, आप प्लीज़ जब आप ओप्पो वोप्पो खरीदेंगे प्रोडक्ट्स लाइक that, कभी कभार तो आपको केबल भी नहीं मिलेगा। और most of the budget brands, चाहे आप वो पंद्रह सौ रुपये दो हज़ार रुपये का भी लेना, उसमें केबल की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी नहीं होती है। इसकी जो केबल की क्वालिटी है, let me tell you, it is mind blowing, very good. इसके अलावा क्या क्या है यहाँ पे कुछ, हम्म, ये इंटरेस्टिंग है। हालांकि this is an open ear design, पर यहाँ पे आपको सिलिकॉन कवर भी दिया हुआ है जो आप लगा सकते हैं। I am not gonna use this, I am not a fan of silicone, और स्पेशली उसके लिए मैं ओपन ईयर ईयरफोन्स प्रेफर करता हूँ। यहाँ पे बस कुछ पेपर वर्क है और यहाँ पे ऑब्वियसली कुछ पेपर वर्क है। मैं हमेशा बोलता हूँ पेपर वर्क को फेंकेगा मत, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि आपको अगर कुछ तकलीफ हो रही है कुछ चीज़ जानने में, तो वो पेपर वर्क हमेशा यहाँ पे रहेगा, तो जस्ट कीप it handy. यहाँ पे स्टिकर्स भी है razer के, like all Razer products, very good, very thankful. तो इसे हम साइड करते हैं, केबल को भी अभी फ़िलहाल तो साइड करते हैं, और मेन अपना स्टार ऑफ the show जो है TWS earphone, उसे यहाँ पे लाते हैं और इसे खोलते हैं ऐसे और ऐसे। Man, that sound, oh man, this looks phenomenally good. And the reason why मैं बता रहा हूँ कि ये इतनी अच्छी लगती है, क्योंकि अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस देखे होंगे आपको पता है मुझे मैट ब्लैक डिज़ाइन कितना पसंद है। I don't like glossy black, I like matte black. और इसकी जो फिनिश है ना, it's got this satin, आप बोल सकते हैं ना, लाइक मैट सैटिन ब्लैक। यहाँ पे लिखा हुआ आपका made in China, obviously Razer made in China है। यहाँ पे USB-C का पोर्ट है ताकि आप इसे चार्ज कर सकें। और इसके अलावा let me open the case ताकि मैं आपको बता सकूं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। Really good. बंद भी जब आप करते हैं ना, वो सेटिस्फैक्ट्री जो साउंड आता है, क्लिकी साउंड, वो आपको मिल रहा है यहाँ पे।
Really good. And again अगर आपको ये ठीक से दिख नहीं रहा है, मैं थोड़ी सी अपनी लाइट बढ़ाता हूँ ताकि आपको और अच्छे तरीके से दिखे ये कि ये दिखने में कितनी प्यारी लग रही है। देखिए in the matte black this looks absolutely stunning. बहुत अच्छा फिनिश है। ईयरफोन्स को भी निकालते हैं, मैं ईयरफोन्स भी दिखा दूं। Wow, earphones unfortunately is glossy black, but let me tell you these earphones are extremely light. But इसकी जो बिल्ड क्वालिटी दिख रही है, वो लाइट देखिए यहाँ पे चमचमाती लाइट यहाँ पे आपको दिख रही है, यानी ये पेयर करने की कोशिश कर रहा है और इसे हम पेयर भी करेंगे, पर अभी मैं आपको सिर्फ बिल्ड क्वालिटी दिखा रहा हूँ। The build quality is phenomenal for this price point और ये बहुत सुंदर लग रहा है यार, स्पेशली उसका लाइट जो है ना, देखिए इतना ब्राइट लाइट पे भी ये कितना अच्छे से चमक रहा है <laughs> मैं कह सकता हूँ। Overall I am really happy with the build quality. Case के साथ भी ये काफ़ी लाइट है और या it is phenomenal कि ये मुझे तीन हज़ार रुपये में मिली है। सो, अब फाइनली मैं आपको कनेक्ट करके बताता हूँ कि इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में, मैं आईफोन का डेमो दिखा रहा हूँ, बट ये ऑब्वियसली एंड्रॉयड फ़ोन पे भी अवेलेबल है। आपको रेजर ऑडियो बोल के एक ऐप मिलेगा, ऐसा उसका लोगो है, जस्ट इन केस आप देखना चाहते हैं। आप इसे पेयरिंग मोड में कर सकते हैं, सर्च फॉर डिवाइसेस आप कर सकते हैं, तो ये डिवाइस को सर्च करेगा। तो आप क्या करेंगे, सर्च फॉर डिवाइस करते हैं और इस डिवाइस को खोलते हैं ऐसे और इसे निकालते हैं यहाँ पे। ये देखिए ये ब्लिंक हो रहा है यहाँ पे, तो let's see whether this finds it और नॉट. तो ये इमीडिएटली रिकॉग्नाइज हो गया है, यहाँ पे दिखा रहा है हैमरहेड ट्रू वायरलेस। तो इसे कनेक्ट करते हैं यहाँ पे और ज़्यादा टाइम लगना नहीं चाहिए टू गेट कनेक्टेड। आप जैसे देख रहे हैं बत्तियाँ बस बुझ रही हैं और ये डिवाइस कनेक्ट हो गया है। ट्यूटोरियल भी है, आप ट्यूटोरियल को देख सकते हैं। आपको अगर ट्यूटोरियल देखना है आप देख सकते हैं, यहाँ पे अवेलेबल जेस्चर्स हैं। ये जेस्चर्स हो गया single press, double tap, triple tap, hold two seconds, double tap and hold, triple tap, hold two seconds. तो ये सारे आप सेट कर सकते हैं ऐप के थ्रू। और इसके अलावा आप जेस्चर ट्राई भी कर सकते हैं। सिंगल प्रेस में आप क्या चाहते हैं, डबल टैप में आप क्या चाहते हैं। Okay, so we'll go and check it out. तो एनिमेशन काफ़ी अच्छा है। बैटरी परसेंटेज दोनों ईयरफोन्स की ये बता रहा है 86 एंड 86%। यहाँ पे गेमिंग मोड को आप ऐप के थ्रू ऑन और ऑफ कर सकते हैं। लाइटिंग यहाँ पे देखिए, आप लाइटिंग चेंज कर सकते हैं, आप इसे स्टैटिक भी रख सकते हैं और ब्रीदिंग पे भी चेक I mean set कर सकते हैं। ये कुछ ना कुछ तो करेगा I think. Change the lighting effect on your earbuds. Unfortunately इसमें सिर्फ एक ही कलर है तो आप कलर को चेंज नहीं कर सकते हैं, आपको सिर्फ ग्रीन कलर ही मिलेगा। आप ब्राइटनेस को बढ़ा या घटा सकते हैं, तो अगर आपको ये बहुत ज़्यादा ब्राइट लग रहा है आप इसे घटा सकते हैं यहाँ से। तो इसके अलावा यहाँ पे और क्या है, इसके अलावा यहाँ पे है equalizer, which according to me is so important. यहाँ पे आप कस्टम इसे सेट कर सकते हैं, आप एम्पलीफाइड रख सकते हैं, डिफॉल्ट रख सकते हैं, बेस एनहांस कर सकते हैं, एनहांस क्लैरिटी और वोकल पे रख सकते हैं। कस्टम पे अगर आप जाएंगे, देखिए आप पूरा सेट कर सकते हैं इसके इक्वलाइजर को। This was one of the key reasons as to why I purchase this Razer की hammerhead true wireless X. Primary reason, क्योंकि मैं ऑडियो को ना काफ़ी ट्वीक करके सुनना चाहता हूँ और वो मेरे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है of buying a TWS। तो इसके कारण मैंने ये खरीदी है, one of the most important reasons. Gaming mode आप ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से, और बटन्स को आप रीमैप कर सकते हैं। देखिए जैसे कि सिंगल प्रेस में आप प्ले पॉज कर सकते हैं, डबल टैप में आप नेक्स्ट ट्रैक कर सकते हैं, ट्रिपल टैप में आप पीछे जा सकते हैं ट्रैक में, लाइक प्रीवियस ट्रैक। अगर आप दो सेकंड के लिए होल्ड करेंगे आप कुछ बंद कर सकते हैं, डबल टैप एंड होल्ड करेंगे यहाँ पे, और ट्रिपल टैप एंड होल्ड अगर आप करेंगे तो आप गेमिंग मोड पे चले जाएंगे। तो इतने सारे आपके जेस्चर्स हैं, आप ऑटोमेटिकली you know obviously अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, आप ऐप में जाके इसे देख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे और कोई सेटिंग्स है क्या? Swipe left to forget a known device, okay no I don't want to. <laughs> तो यहाँ पे आप एक और ऐड डिवाइस कर सकते हैं, ये आपको इंफॉर्मेशन दे देगा कुछ, auto stand by, prompt language, tutorial etcetera, tutorial भी है यहाँ पे। और यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट, फीडबैक, FAQ और अबाउट। तो ये रहा आपका ऐप का इन्फॉर्मेशन। इसे फाइनली मैं कनेक्ट करता हूँ और आपको बताता हूँ इसकी ऑडियो क्वालिटी एक्चुअली में कैसी है। अब देखिए मैं ऑडियो क्वालिटी आपको सुना तो नहीं सकता हूँ, पर मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इसकी ऑडियो क्वालिटी एक्चुअली में कैसी है। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, that is. तो मैं अपनी एक ऑडियो ट्रैक चलाता हूँ। बाय the way मैं गाने भी बनाता हूँ, तो अगर आपको मेरी म्यूज़िक चेक करना है तो आप एप्पल म्यूज़िक में, अमेजॉन म्यूज़िक पे जा सकते हैं और मेरे जो सिंगल्स हैं वो चेक कर सकते हैं। ये एप्पल म्यूज़िक में अपना ट्रैक चला रहा हूँ और मैं आपको अपनी एक्सपीरियंस बताऊंगा। मैं आपको तीन चीज़ के ऊपर कमेंट करके बताऊंगा, बेस, मिड्स और हाइस इसके कैसे हैं, क्योंकि कोई भी ईयरफोन्स जब आप लेते हैं यही तीन चीज़ें आप चेक करना चाहेंगे। तो let me play this track, it's approximately on 50% volume and I tell you straight off the bat. मैं आपको एक बात बता दूं कि दी साउंड, पॉज करके, that the sound is extremely balanced and that's what I like about these branded earphones, right? जब आप सपोज कोई बजट ब्रांड लेने जाते हैं, मैं बहुत सारे कमेंट्स भी पढ़ता हूँ, यूजर कमेंट्स, जनरली मैं ये नोटिस करता हूँ कि इन these budget brands ना, इसके जो ड्राइवर्स होते हैं बजट ब्रांड्स वाले, वो इतने अच्छे नहीं होते, तो आपको बेस जो है वो उतना तगड़ा नहीं मिलेगा। हाँ ऑब्वियसली अगर आप एक ब्रांडेड प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे कि मैंने ये जो सैमसंग की ईयरफोन्स थी, सैमसंग बड्स लाइव, इसका भी एक रिव्यू चढ़ाया था। मैंने आपको बताया था कि why I really love these earphones. और ये तो इतना सॉलिड है ना कि इसमें आप वायरलेस चार्जिंग भी आपको मिलेगा, तो आप वायरलेसली इसे चार्ज कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पे लाल लाइट जल गया है, वायरलेसली आप इसे चार्ज कर सकते हैं। तो this is extremely good at the price that it's coming at right now. और मेरा go to daily driver actually में ये ओप्पो बड्स एयर 2 या बड्स एयर 2 था ये। इसका सिर्फ एक प्रॉब्लम था कि ये सिर्फ मुझे चार घंटे की बैटरी लाइफ देता है, कभी कभी उससे थोड़ा सा कम। तो battery life was always a concern. अब अगर बैटरी लाइफ के बारे में इस ईयरफोन्स के बारे में बात करेंगे तो बैटरी लाइफ इसकी claimed battery life is around six hours, पर ये अगर मुझे पाँच घंटे भी दे देना, पाँच साढ़े पाँच घंटे, I'll be happy with it. But let me get back to the audio quality. जैसे कि मैं बता रहा था, जो ब्रांडेड ईयरफोन्स में आपको मिलेंगे और बजट ब्रांड्स में से मुझे सिर्फ ओप्पो की जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी लगी है, क्योंकि काफ़ी बैलेंस्ड है। जो दूसरे बजट ब्रांड्स मैंने ट्राई किए हैं, जैसे नॉइज़ हो गया या आपका ट्रुक हो गया, I was not happy with it, क्योंकि उसका bass somehow was missing and उसकी जो हाइज है कभी कभार बहुत सारा शार्प हो जाता है। इनफैक्ट रियलमी, अगर मैं रियलमी की भी बात कर लूँ, जैसे रियलमी की ये एयर थ्री नियो जो मैंने खरीदी थी, इसके भी जो हाइज है ना वो काफ़ी आप बोल सकते हैं प्रोनाउंस्ड है, तो बहुत ब्राइट लगता है आपको और मज़ा नहीं आता उतना। पर इसमें straight off the bat, as soon as I hit that play button, I am greeted with a very balanced sound and that's what I like. मुझे कुछ भी ज़्यादा नहीं पसंद है, बेस भी ज़्यादा नहीं पसंद है, हाइज भी ज़्यादा नहीं पसंद है, क्योंकि बेस ज़्यादा होने से सर दर्द हो जाएगा और हाइज ज़्यादा होने से भी सर दर्द हो जाएगा। तो इसकी जो ऑडियो सिग्नेचर है that is very very balanced and that's what I like. और अभी तो ये सिर्फ फिफ्टी परसेंट वॉल्यूम पे मैं इसे चला रहा हूँ। Let me tweak up the volume. Wow, really good, excellent, full volume now and it's loud. Wow, the vocal clarity is phenomenal, इतनी अच्छी है। और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं लाउडनेस के बारे में क्यों कमेंट कर रहा हूँ, आप प्लीज़ नोट कीजिएगा, ये ओपन ईयर डिज़ाइन है, ये वो क्लोज्ड ईयर डिज़ाइन नहीं है जहाँ पे आपको ना सिलिकॉन बड्स मिलेंगे। जैसे कि इसमें अगर मैं चला गया तो यहाँ पे आपको ये सिलिकॉन बड्स जो आते हैं वो मिल रहे हैं, वो नहीं है यहाँ पे। And I don't like this because I tell you what, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं जनरली टी डब्ल्यू एस क्यों यूज़ करता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ जूम कॉल्स पे, ट्रेनिंग्स पे जाने के लिए। तो ये ओपन ईयर जो डिज़ाइन है ना, मैं इसीलिए ओप्पो की ये जो बड्स टू थी, I use this quite lot because इसमें ओपन ईयर डिज़ाइन है। आप अगर ये सिलिकॉन वाले बड टिप्स यूज़ करेंगे ना, मैंने अपने पिछले वाले वीडियोस में भी कहा है, मैं वापस कहूँगा कि मुझे खुजली होती है यार कानों में और मुझे अच्छा नहीं लगता है। I like this open ear design और इसी के लिए मैंने ये खरीदा है विद सिक्स आवर्स की battery life. That's one of the other key reasons apart from the sound quality, apart from the equalizer. मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये ओपन ईयर डिज़ाइन है और इसका ओपन ईयर डिज़ाइन जो है वो काफ़ी अच्छा है यार। इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है ना वो काफ़ी अच्छी है, तगड़ी है, दिखने में भी बहुत सुंदर है। लाइट्स भी है यहाँ पे, अगर आप देखेंगे सुंदर लगता है यार। I mean लगता है कि भाई कुछ अच्छा प्रोडक्ट लिया आपने। और इसकी ऑडियो क्वालिटी लाउड है। एंड वाई लाउड वापस मैं बता रहा हूँ क्योंकि ओपन ईयर डिज़ाइन है, तो अगर आप बाहर चले गए, कभी कभार क्या होता है कि अगर these earphones are not loud enough, भीड़म भाड़ में बहुत शोर शराबा, अगर आप ऐसे जगह में चले गए तो लाउडनेस आपको वहाँ पे लगेगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये लाउड है, मैं बार बार वो कह रहा हूँ कि ये लाउड है, that's why. तो the audio quality is extremely good out of these earphones, beautiful, wow, really nice. तो overall I am really happy with the mids and the highs. Highs are not bright, mids are superb. The vocal clarity जो है इसकी एब्सोल्युटली स्टनिंग। और इसकी जो बेस है, bass lovers maybe you know you will you might not like it so much, मैं कहूँगा, पर I think this is pretty okay for what it is. तो मेरे हिसाब से this is pretty good in terms of bass as well. Audio signature is very balanced and I really like it. एक और कूल फीचर मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें, जब आप इसे आईफोन के साथ कनेक्ट करते हैं, right, let me just reduce the volume a little, it's too loud. यहाँ पे नीचे में आप देखिएगा Razer Hammerhead T W S X यहाँ पे वो बता रहा है। I haven't seen this in any of the other जो ईयरफोन्स है। और एक और चीज़, जब आप यहाँ से स्वाइप भी करते हैं ऊपर में, the logo it shows this. I mean it's really nice. So I think from all the angles it's pretty good. And again I can go over to the audio app Razer का and I can tweak everything real time. अगर मैं इसमें एनहांस बेस डालूं, एनहांस बेस डालने से मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ऑडियो जो है ऑटोमेटिकली वो थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है, बट बेस जो है वो बढ़ जाता है। I personally don't like it. I would just like to keep it in custom because custom is like really bright and loud. I mean bright in the sense like really good bright, not over bright. Amplified भी अच्छा है यार, but I think um, I would just like to keep it in कस्टम, और इसे मैं you know tweak कर सकता हूँ अपने हिसाब से। So overall this is pretty nice. मैं आपको फटाफट गेमिंग का भी एक एक्सपीरियंस बता देता हूँ आपको कि गेमिंग कैसी है इसमें। और मैं उससे पहले सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि मैं गेमिंग मोड को ऑन कर दूंगा अभी, और इसके बाद बताता हूँ आपको गेमिंग एक्सपीरियंस कैसी है। देखिए, गेमिंग के लिए मैं आपको इतना ज़्यादा तो दिखा सकता नहीं हूँ क्योंकि मैं I am not an avid gamer. I mean ऐसा ऐसा गेम्स जो है मोबाइल गेम्स, मैं कंसोल्स पे गेम्स खेलता हूँ। पर just to give you an idea, मैं क्या करने वाला हूँ, ईयरफोन्स को यहाँ पे सेट कर देता हूँ और आपको बस बताता हूँ शूट करके कि लैग है या नहीं है। ये गेम मोड पे मैंने इसे रख दिया है, कोई लैग मुझे नहीं दिख रहा है। आपको दिख रहा है? रीलोड हो रहा है, sorry. I mean the gaming performance is smooth. मार दिया यार, मार डाला। <laughs> ओके, सो एनीवेज वापस लेते हैं इसे। तो मैं बस यही बताना चाहता हूँ कि इसकी जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। आई I mean mean, मुझे कोई ऐसा कोई लैग दिखा नहीं, पर अगर आप एविड गेमर हैं आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी लगी अगर आप इसे यूज़ कर चुके हैं तो। आ, मेरे हिसाब से it is pretty good, क्योंकि लैग मुझे नहीं दिख रहा था। जैसे ही मैं बटन दबा रहा था वैसे ही आप देख रहे थे कि गोलियां जो है वो इमीडिएटली चल रही थी और गोलियों की जो साउंड है वो इमीडिएटली मेरे ईयरफोन्स में आ रही थी। मेरे हिसाब से कोई लैग नहीं है। अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं mobile gaming, absolutely smooth. See, audio calling quality के लिए ना मैं एक्चुअली मैं इसे अपने जूम के साथ कनेक्ट कर लिया अभी। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ऑडियो रिकॉर्ड करने वाला हूँ अभी, इस कॉल को रिकॉर्ड कर लूँगा और आपको पता चल जाएगा कि इसकी Audio Quality कैसी है।
तो अब रिकॉर्ड हो रही है कॉल टेस्ट। तो अब ये जो आवाज सुन रहे हैं आप, ये आ रही है from the Razer Hammerhead True Wireless X। अब मैं आपको ये भी दिखा दूं मेरे सेटिंग्स में कि माइक्रोफोन में मैंने Razer Hammerhead TWS X को चूज किया हुआ है, ताकि आपको ऐसा ना लगे कि भाई हवा में बात कर रहा हूं मैं। आपको ये क्लियरली दिखा देता हूं, यहाँ पे माइक्रोफोन में Razer Hammerhead TWS X है। स्पीकर पे भी मैं इसे अभी सेलेक्ट कर लेता हूं क्योंकि ऑब्वियसली मैं सबसे ज्यादा इसे अपने कंप्यूटर के साथ चलाने वाला हूं। पर आपको एक अंदाजा आ जाएगा कि Audio Quality एक्चुअली में कैसी है। मैं ये साउंड फाइल जो है अपने वीडियो के साथ इंटीग्रेट करके आपको बता दूंगा कि इसकी Audio Quality कैसी है। आप कमेंट्स में मुझे बता दिएगा आपको क्या लगा, इसकी Audio Quality कैसी है और क्या आप इसे जूम कॉल्स पे यूज कर सकते हैं या नहीं। So please let me know in the comment section. Again, ये आवाज आपको सुनाई दे रही है from the Razer Hammerhead True Wireless X।
That's it for the audio calling test.
तो समराइज़ करता हूँ मैं फाइनली टुवर्ड्स the end, और मैं बताता हूँ आपको why I really loved these pair of earphones. और ये मुझे, मैंने सिर्फ तीन हज़ार रुपये में ख़रीदी है from Amazon, link again description box में है। And at this price point ना, इसके अलावा आपको मार्केट में क्या मिलेगा, आपको ओप्पो, नॉइस, वो सब के साथ ही आपको ये तीन हज़ार रुपये के बजट में ईयरफोन्स मिलेंगे। अगर आप अपना बजट बढ़ाते हैं लाइक छः हज़ार सात हज़ार, तो आपको नथिंग ईयरफोन्स मिल जाएंगे। पर हाँ, आपको बजट में अब सैमसंग बड्स लाइव भी मिल रहा है। Again these are great pair of earphones, still available at a budgeted बोल सकते हैं प्राइस, और साउंड भी ए के जी का है, audio quality is really good. And audio quality के बारे में ना मैं ये आपको कहूँगा, मुझे पर्सनली इसकी ऑडियो क्वालिटी इससे अच्छी लगी, पर overall this has a very balanced sound. दिखने में इसका केस बहुत अच्छा लगा मुझे, थोड़ा सा बड़ा है because अगर आप साइज़ कंपेयर करेंगे तो काफ़ी बड़ा है। <laughs> I mean Samsung से तो काफ़ी बड़ा है, पर इतना भी बड़ा नहीं है, अगर आप देख रहे हैं आपको पता चल जाएगा। पर overall I really like the build quality and I am happy that I bought it. मैंने मेनली ये खरीदा है जूम कॉल्स पे जाने के लिए, और इसकी सिक्स आवर्स ऑफ बैटरी के ऊपर मैं कमेंट करके आपको कमेंट्स के द्वारा अपडेट कर सकता हूँ। पर one of the key reasons as to why I bought this, number one, Razer का ब्रांड है तो ब्रांड यानी अच्छा प्रोडक्ट होगा। नंबर टू, इसमें इक्वलाइजर सेटिंग्स अवेलेबल है, इक्वलाइजर बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। नंबर थ्री, because ये razer का प्रोडक्ट है तो ऑब्वियसली आप साउंड की जो सिग्नेचर है, साउंड सिग्नेचर, वो काफ़ी अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हैं एंड ये आपको निराश नहीं करेगा। तो audio signature is very very good. और बैटरी की अगर हम बात कर लें तो ये ऑन पेपर आपको करीबन छः से सात घंटा दे देगा। अब आप सोच रहे हैं पहले तो आपने छः बोला, सात कैसे? अगर आप इसकी ये जो ऑडियो लाइट है ना वो ऑफ कर देंगे तो आपके सात घंटे भी दे सकता है, ये इनका दावा है। पर again I will update you in the comment section as far as the battery life goes. Overall drivers इसके काफ़ी अच्छे हैं, बेस काफ़ी अच्छा है, इतना तगड़ा नहीं है जितना आपको सैमसंग में मिलेगा, सैमसंग का बेस बेटर है, पर आपको ओवरऑल ऑडियो सिग्नेचर बहुत अच्छा मिल रहा है। कॉलिंग क्वालिटी आप मुझे बताइएगा कमेंट्स में कि आपको कैसा लगा। मुझे ठीक ठाक लगा, specially for Zoom calls clearly सुनाई देता है सब कुछ। और मैं जनरली अपनी माइक यूज़ करता हूँ, ये वाली razer की ही माइक है, तो I don't use the mic from my T W S earphones, I use a condenser microphone for my Zoom calls. तो माइक का मुझे इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैंने मेनली ख़रीदा है ये सुनने के लिए अपने कंप्यूटर पे कनेक्ट करके, और मेरी ज़रूरत वो थी। तो आप हमेशा अपनी ज़रूरत को ध्यान में रख के एक ईयरफोन्स लीजिएगा। अगर आपको बेस चाहिए, थोड़ा सा अगर आप बजट बढ़ा देंगे आपको सैमसंग का ईयरफोन्स मिल जाएगा। और अगर आपको बजट में कुछ ठीक ठाक चाहिए तो अगेन ओप्पो का आप ये पुराना वाला नहीं, नया वाला लीजिएगा। ओप्पो का ये ओप्पो एयर थ्री इनफैक्ट आया हुआ है नया वाला, बड्स एयर थ्री। और इसके अलावा बजट में आपको रियलमी के ईयरफोन्स मिलेंगे, बट I would say अगर you don't want this these silicone bud tips ना, अगर आपको ये ओपन ईयर डिज़ाइन चाहिए then you are better off buying this over this, क्योंकि ज़्यादा प्राइस डिफरेंस है नहीं। You are better off spending like two hundred three hundred rupees more and getting this, because इसकी फिट फिनिश बिल्ड क्वालिटी, यहाँ पे ऊपर में भी लोगो है, मैं दिखाना आपको भूल गया था पहले, बट देखिए कितना प्यारा लग रहा है यहाँ पे, है ना, ये देखिए। तो overall I think this is a really very well designed, very polished product for the price. और आप ये कंसिडर कीजिएगा कि आपको ये तीन हज़ार रुपये में मिल रहा है, and at that price point ना दिस बिकम्स सुपर पैसा वसूल प्रोडक्ट। मेरे हिसाब से I can easily recommend this. और प्लीज़ आप याद रखिएगा आपको ऐप कनेक्टिविटी भी मिल रही है यहाँ पे, तो ऐप कनेक्टिविटी के द्वारा आप पूरा ट्रैक कर सकते हैं। गेमिंग मोड आपको मिल रहा है, गेमिंग भी काफ़ी अच्छा है इसका। और अगर आप इसकी लाइटिंग को ऑफ कर देंगे या इसकी लाइटिंग को शायद लो रखेंगे तो मे बी आपकी बैटरी लाइफ और भी ज़्यादा बचेगी। यहाँ पे ब्रीदिंग वाला ऑप्शन भी है, बट चलो यार इसे स्टार्टिंग ही में रखते हैं, बैटरी और बच जाएगा। तो ओवरऑल इतने सारे आपके ऑप्शंस हैं और यहाँ पे क्विक कनेक्ट का भी ऑप्शन है। ओह, ये वाला ऑप्शन मैंने देखा नहीं था। अभी फ़िलहाल तो मैंने इसे अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया हुआ है, फ़ोन के साथ नहीं, पर ये मुझे सब कुछ यहाँ पे दिखा रहा है। यानी मैं even though I am switching between my computer and my phone, I can tweak the settings. हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, जब आप इसे कनेक्ट करेंगे ना, यहाँ पे आपको razer देखिए TWS यहाँ पे दिखा रहा है दो जगह, और उसके अलावा razer Hammerhead भी है, तो आपको तीन जगह पे कनेक्ट करना पड़ेगा। I don't know why this is the case, but I think it's because ये ऐप की फंक्शनैलिटी को यूज कर रहा है, तो प्रोबेबली that's why आपको तीन बार कनेक्ट करना पड़ेगा। कुछ लोगों के लिए ये एक माइनस पॉइंट है, तो मैं भी सोच रहा हूं कि आपको ये बता दूं, पर मेरे हिसाब से it's not a minus point, because the plus point that I see is even though I switch between my computer and my mobile, I can still use the equalizer and all the other settings. तो वो काफ़ी अच्छी बात है। And overall I really like this क्योंकि it offers fantastic value for money at this price point, और मेरे हिसाब से आपको ये ज़रूर और ज़रूर खरीदनी चाहिए, एंड it is a पैसा वसूल product. Let me know in the comment section आपका you know क्या ओपिनियन है इस प्रोडक्ट को लेकर के। तो let's quickly move over to the outro now. तो भाई आज के वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझसे कुछ छूट गया हो या फिर अगर आपके कोई सवाल हो इस प्रोडक्ट को लेकर के, तो प्लीज़ आप कमेंट्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। ऑब्वियसली मैं बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में इस वीडियो में बता नहीं पाया हूं आप लोगों को, पर मैं कमेंट्स के द्वारा आपको अपडेट कर सकता हूं। तो मैं आपके हर एक सवाल का जवाब जो है जल्द से जल्द आप तक जरूर पहुंचा दूंगा। सो प्लीज कीप कमेंटिंग दोस्तों। और जाने के पहले मेरी ये दरख्वास्त है आप लोगों से, अगर आप वो लाइक और सब्सक्राइब बटन दबा दें, साथ ही में वो बेल आइकन भी, क्योंकि जब भी मैं अपनी एक नई वीडियो रिलीज करूं आपको पता चल जाएगा कि भाई Punchi Man की एक नई वीडियो आ गई है, और साथ में यूट्यूब एल्गोरिथम के साथ भी वो हेल्प करता है, तो मेरे चैनल को ग्रो होने में हेल्प करेगा। आप एक और वे में मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं by clicking on the link of this product, जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदें मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से मेरे चैनल को एक सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि मुझे अमेजॉन की एफिलिएट कमीशन जो है वो मिल जाएगी whenever you purchase a product. तो भाई आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for your love and support in advance, और it's a wrap for this one. हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं कहूँगा take care, stay safe and may God bless you all.